Gyanyagya की इस अनोखी कक्षा में आपका स्वागत है। मैं हूँ आरती। चलिए शुरू करते हैं आज का अध्याय। इस अध्याय में आप सीखेंगे व्हाट्सएप मैसेंजर डाउनलोड करना। व्हाट्सएप स्मार्टफोन्स में एक फ्री मोबाइल एप्लीकेशन है। व्हाट्सएप से आप इंटरनेट के माध्यम से सभी स्मार्टफोन्स जैसे कि iPhone, BlackBerry, Windows phones, Android phones इत्यादि को फ्री मैसेजेस भेज सकते हैं। मैसेजेस भेजने के अलावा व्हाट्सएप उपभोक्ता फ्री कॉल भी कर सकते हैं और साथ ही अनगिनत फ़ोटो, वीडियोस और ऑडियो संदेश भी भेज सकते हैं। बस इसके लिए आपको smartphone में इंटरनेट डेटा प्लान चाहिए या फिर आपके पास वाईफाई यानी वायरलेस इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए। यदि आप ये ऐप आईफोन में डाउनलोड करते हैं तो ये पहले एक साल के लिए फ्री है और उसके बाद आपको उसे रिन्यू करवाने के लिए हर साल 0.99 यानी लगभग एक डॉलर देना होगा। और ये पेमेंट आप जिस देश में रहते हैं उस देश की करेंसी में कर सकते हैं। उसी तरह दूसरे सभी स्मार्टफोन्स में भी ये सुविधा पहले एक साल के लिए फ्री है, उसके बाद उसे रीन्यू करवाने के लिए हर साल कुछ पेमेंट करना होगा। अब हम आपको एंड्रॉयड फ़ोन पर यह ऐप डाउनलोड करना बता देते हैं। अपने smartphone के ऐप के निशान को सिलेक्ट करके ऐप वाले पेज पर प्ले स्टोर को सिलेक्ट कर लें। ये एंड्रॉयड प्ले स्टोर ओपन हो गया है। अब इसमें ऊपर राइट साइड पर दिख रहे मैग्नीफाइंग ग्लास के निशान को सिलेक्ट करें। ओपन हुए कीपैड की मदद से यहाँ पर व्हाट्सएप मैसेंजर टाइप कर दें और इसके बाद नीचे दिख रहे मैग्नीफाइंग ग्लास के निशान को सिलेक्ट कर लें। ये व्हाट्सएप इंस्टॉल करने वाला पेज ओपन हो गया है। अब यहाँ पर इंस्टॉल को सिलेक्ट करें। अब आपके सामने एक और पेज ओपन होगा जिसमें कि इस ऐप की कुछ टर्म्स और कंडीशंस लिखी हुई हैं। डाउनवर्ड एरो की सहायता से उन्हें खोलकर पढ़ लें और उसके बाद इस पेज पर दिख रहे एक्सेप्ट के ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें। ऐसा करते ही ऐप डाउनलोड होना शुरू हो जाएगी। डाउनलोडिंग धीरे धीरे बढ़ती जाएगी और जब तक ये 100% नहीं हो जाती हम इंतज़ार करना होगा। जैसे ये 100% होती है इसका मतलब ऐप डाउनलोड हो गई है। ऐप डाउनलोड होने पर आपको दो ऑप्शंस दिखेंगे, अनइंस्टॉल और ओपन। यदि आप चाहें तो पहली बार ऐप यहीं से ओपन करके इस्तेमाल कर सकते हैं और अगर फ्यूचर में कभी ये ऐप इस्तेमाल करनी हो तो वही प्रक्रिया दोहराएँ जैसी हमने शुरुआत में ऐप्स खोलने के लिए की थी।
भविष्य में इस ऐप को इस्तेमाल करने के लिए अपने smartphone के होम स्क्रीन पर दिख रहे ऐप्स के निशान को सिलेक्ट करें। अब ऐप्स वाले पेज पर आपको व्हाट्सएप दिख जाएगा, इसको सिलेक्ट करें। सिलेक्ट करते ही ये कुछ इस तरह का पेज ओपन होगा। यहाँ पर एग्री एंड कंटिन्यू को सिलेक्ट करें। इसके बाद डाउनवर्ड एरो की सहायता से आप अपना देश चुन लें। जैसे ही आप अपना देश चुनेंगे, नीचे दिख रहा कंट्री कोड भी उसी के हिसाब से आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर टाइप कर दें। मोबाइल नंबर टाइप करने के बाद ओके सिलेक्ट कर लें। ओके को सिलेक्ट करते ही आपके पास एक एसएमएस आएगा जिसमें लिखा होगा कि आपका नंबर व्हाट्सएप के लिए वेरीफाई कर लिया गया है। उसके बाद ये स्क्रीन आएगी। यहाँ पर आपको अपना नाम डालना है और आप चाहें तो अपना प्रोफाइल फ़ोटो भी अपलोड कर सकते हैं। यहाँ पर एक और ऑप्शन है कि अगर आप व्हाट्सएप का शॉर्टकट होम स्क्रीन पर चाहते हैं तो उसके लिए इस चेकबॉक्स पर टिक लगा हुआ है और अगर आप इसका शॉर्टकट होम स्क्रीन पर नहीं चाहते तो आप इसे डिसलेक्ट कर सकते हैं। इतना करने के बाद नेक्स्ट को सिलेक्ट कर लीजिए। ऐसा करते ही आपका व्हाट्सएप ओपन हो जाएगा, जिसका होम पेज इस तरह से दिखता है। आपके फ़ोन में जो भी कॉन्टैक्ट सेव्ड हैं और उनमें से जिनके पास व्हाट्सएप है, उनकी लिस्ट यहाँ पर अपने आप आ जाएगी। अब यदि आप व्हाट्सएप से बाहर आना चाहते हैं तो अपने मोबाइल फ़ोन की बैक की प्रेस कर दें। इस अध्याय में आपने सीखा व्हाट्सएप मैसेंजर डाउनलोड करना। एक विनम्र निवेदन, यदि आपको Gyanyagya का ये प्रयास सार्थक लगता है और आप भी।